जै मातादी दोस्तों, वर्ल बेस्ट मैजिक में आपका हारदिक स्वागत है, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे धन्तेरस साल 2030 में कब बनाई जाएगी और इसकी पूजा का सुमूरत क्या रहेगा? इसके लावा हम आपको बताएंगे धन्तेरस की संपूर्ण पूजा वेदी के बारे में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक् करें, तो आईए सुरू करते हैं. दोस्तों, दीपा वली की सुरुवाद धन्तेरस से ही हो जाती है. धन्तेरस का पर्व छोटी दिवाली से एक दिन पहले मनाया जाता है. हिंदू पांचांग के अनुसार कार्टिक मा के क्रश्न पक्ष की त्रोधसी तिथी के दिन धन्तेर लेकर प्रकट हुए थे. इसलिए इसे धन्तेरस के दिन पूजा करने से घर में धन के भंडार हमेशा भरे रहते हैं. इसके लावा धन्तेरस के दिन नई चीजे खरीदेने की परंपरा है. कहा जाता है कि धन्तेरस के दिन सोना, चांदी, कपड़े, वाहन और बरतन खरीदन काफी सुब रहता है. आप धन्तेरस की साम को सुब मूरत में पूर्व्याहुत्तर की दिसा की ओर मुख करके बैठ जाएं. और एक लकड़ी की चौकी पर मालक्षमी और कुबेर भगवान वा धन्तरी जी की स्थापना करें. अब इसके बाद गड़ेज लक्षमी और कुब मिठाई और धन्तरी जी को पीले मिठाई का भोग लगाएं. इसके बाद पूचा के दवरान आप ओम रीम कुबेराय नमामंत्र का जाब करें. आप इस दिन श्री सूप्त, लक्षमी चालीसा, गड़ेज चालीसा इनका भी पाट करें. साथ ही धन्तरी स्त्रोत का पाट करे इसके बाद आरती करके विद्वत पूजा को संपन्न करें. चलिए जानते हैं कि साल 2030 में धन्तेरस का पर्व कम मनाया जाएगा? तो आपको बता दें कि धन्तेरस 10 नौवंबर 2030 दिन सुक्रवार को मनाई जाएगी. और त्रोदसीतिति की सुरुवात 10 नौवंबर 2030 की दोप जहर को एक बचकर 57 मिनट पर होगी. और धन्तेरस पूजा का सुम मूरत साम पांच बचकर 47 मिनट से लेकर रात 7 बचकर 43 मिनट तक रहेगा. इस सुम मूरत की कुलवदी एक घंटा 56 मिनट की रहेगी. और 10 नौवंबर 2030 को यम दीबदान भी किया जाएगा. और इस दिन प् साम पांच बचकर 47 मिनट से लेकर रात 7 बचकर 43 मिनट तक रहेगा. तो दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जैमातादी जरूर लिखें. और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवस्ते पूछ लें. और इस वीडियो को लाइ बच्छी करेंगा दिस कमेंटूर लिए जा बच्छी लगी यूएजल नहां कुछी लेकर दो चाया हुआटादी।